नमस्कार दोस्तों अ, मैं JITENDER DHANKHR. आज हम लोग बात करेंगे क्रेन ऑपरेशंस के बारे में। जब भी कभी हम किसी पावर लाइंस के पास काम करते हैं जो कि चार्ज लाइन होती है, उसके केस में हम लोग क्या-क्या सावधानियाँ बरतते हैं। जैसा कि आपको स्क्रीन पे शो हो रहा है, एक तरफ में एक गाड़ी है जो कि क्रेन है, वो ऊपर पावर लाइन के कांटेक्ट में आई और उसमें आग लग गई, जल गई है। दूसरी तरफ में अगेन एक क्रेन है जो पावर लाइन के कांटेक्ट में आई और उसके अंदर आग लग गई है। जब भी कभी ऐसा कुछ होता है तो हम क्या कर सकते हैं, कैसे अपनी अपने क्रेन ऑपरेटर की, अपने रीगर की, सिग्नल मैन की जान बचा सकते हैं, उसके बारे में आज का टॉपिक है। तो आगे बढ़ते हैं। जब भी कभी ऐसा कुछ होता है, आपका जो कांटेक्ट है किसी क्रेन के या पावर लाइन के कांटेक्ट में आता है, तो हम क्या सीखते हैं, क्या हमको करना चाहिए। तो सबसे पहले तो हम इलेक्ट्रिकल हजार्ड्स को देखेंगे कि हम जहाँ पे काम करने वाले वहाँ पे किस तरीके के हजार्ड है, मतलब कौन सी पावर लाइन है वहाँ पे, कितने केवीए का उसका वोल्टेज पावर है, किस लिमिटेशंस उससे कितनी बना के रखेगी, कितना दूर आपको रहना है उससे, जिससे कि आप उससे सेफ डिस्टेंस मेंटेन कर पाओ। एक बार आपने ये देख लिया कि कौन सी आपने कितनी दूरी बना के रखनी है, उसके हिसाब से आपको एक्शन लेने हैं। जब भी कभी आप ऐसी जगह पे काम करते हैं तो ये जो ये जो आपका झटका है, जहाँ पे आप हाई पावर लाइन के साथ में काम कर रहे हैं, वो झटका आपकी जान तक ले सकता है। ऐसे केस में आपको कभी भी आपको वेट कंडीशन में आपका जो वायर रोप है, आपका जो रोप है, जिसको हम टैग लाइन भी बोलते हैं, जिसको हम लोड को डायरेक्ट करने के लिए यूज करते हैं ताकि लोड इधर उधर ना हो, डिस्टरबेंस ना हो लोड में, और जिस दिशा में आपको लेके जाना है उस दिशा में आप उसको सेफली लेके जा पाए, उसके लिए हम लोग टैग लाइन यूज करते हैं, जो कि एक नॉर्मल रस्सा रहता है। वो रस्सा जो है वो मजबूत होना चाहिए, अच्छा होना चाहिए, और कोशिश कीजिए कि वो अच्छा इंसुलेटर वाला रस्सा हो, जैसे कि पॉलिस्टर टाइप का हो गया या कुछ ऐसा हो गया जो मनीला रोप हो और गीला ना हो, एकदम ड्राई कंडीशन में होना चाहिए। कभी भी ऐसे जो जो रोप्स हैं उसको अगर हम लोग अगर गुड इंसुलेशन वाले लेते हैं तो हमको जो इस तरीके के जो झटके लगने वाले जो घटनाएँ हैं वो कम हो जाती हैं। और अगर कभी ऐसा हो भी गया तो घबराने की कोई जरूरत नहीं है, उसका भी इलाज है अपने पास में। पहले आपको ये देखना है कि भाई कौन सी पावर लाइंस के साथ में आपको कितनी दूरी बना के रखनी है। तो आप देखेंगे 25 के वी एकड़ की लाइन है तो ये 25 फीट आपको डिस्टेंस बनाना है। आपको अगर एक, एक, एक सौ पच्चीस से लेके 250 के वी तक का है तो आपको 15 फुट का डिस्टेंस बनाना है। एक सौ पच्चीस हजार वोल्ट की अगर आपके पास सप्लाई है तो आपको 10 फुट के आसपास का डिस्टेंस बनाना है। तो ये थंब रूल है। आप कोशिश कीजिए जितना मैक्सिमम डिस्टेंस आपसे बना के रखा जाए उतना आपने बना के रखना है। जितना आप ज्यादा दूर रहेंगे उतना आप खतरों से दूर रहेंगे। खतरे से जितना दूर आ जाता है उतना ही आपकी जान के लिए अच्छा है, आपके जो जो एम्प्लॉइज हैं जहाँ पे काम कर रहे हैं उनके लिए अच्छा है। क्योंकि जब पावर लाइन के कांटेक्ट में आते हो तो एकदम बुरी तरीके से वो खतरनाक स्थिति होती है, जिस जब किसी भी टाइम पे कोई भी चीज हैपन हो सकती है अगर आप किसी भी तरीके से वहाँ पावर जो एनर्जाइज लाइन है उसके कॉन्टेक्ट में आ गए तो। अब ये देखिए यहाँ पे एक क्रेन का मूवमेंट दिखाया हुआ है, उसका रेडियस दिखाया हुआ है और वो कितनी दूर तक जा रही है। तो कभी भी जोन बना रखी है, आपका जैसे मान लीजिए 8000 वोल्ट का करंट है 8000 वोल्ट की करंट की आपकी हाई टेंशन वायर जा रही है, उससे एक्स फैक्टर हमने को वो किया है कि जो डेंजरस जोन है उसको एक्स में काउंट कर लिया। इस जोन से आगे आपको क्या करना है, आपको बैरियर बना देना है। मतलब आप बैरियर के लिए आप किसी कपड़े का यूज कर सकते हो, क्वेश्चन टेप का यूज कर सकते हो, आप किसी रस्से का यूज कर सकते हो जो कि ड्राई कंडीशन में हो, आप बल्लियों का यूज कर सकते हो, लकड़ी का यूज कर सकते हो, बैम्बू का प्रयोग कर सकते हो जो कि ड्राई कंडीशन में हो। जैसे आठ एट हजार वो आपका वोल्ट का करंट है तो आपने उससे एक्स फैक्टर आपने वो करना है कि उस डेंजरस जोन के अंदर आपका जो क्रेन है, उसका स्विंग एरिया है, उसका वायर रोप है, उसका टैग लाइन है, कोई भी चीज उसके कांटेक्ट में ही नहीं आनी चाहिए। उसका रेडियस भी आपने देखना है, अगर वो स्विंग करती है, घूमती है, तो भी आपको उससे कांटेक्ट में नहीं आना चाहिए, उससे दूरी बना के रखनी है। देखिए फिर से 8000 वोल्ट का करंट है, उससे आपने दूरी देखी, वो आपका एक्स Safety आपका फैक्टर है, एक्स आपको दूरी बना के रखनी है। वाई जो आपका सिग्नल मैन है, आपका जो सिग्नल मैन है वो वाई है, आपका जो सिग्नल मैन है उसको 10 फीट से ज्यादा आपको गैप मेंटेन करके रखना, ताकि आप अपने सिग्नल मैन की, आपका रिगर जो है जिसने आपको जो लोड टाई करेगा, जो आपको लोड को सिग्नल देगा, आपको दिशा देगा, वो उससे उचित दूरी बना के रखें। उसके बाद में जब आपका जो सिग्नल मैन है वो आपको लोड बाँध दिया उसने, तो आपको ये काम करना है कि हमेशा पावर लाइन से उचित दूरी बना के रखनी है। और कभी भी कोशिश ये करना है कि अगर ऊपर कोई पावर लाइन है या, या सामने कोई पावर लाइन है तो उसके नीचे, डायरेक्ट नीचे कोई भी मटेरियल स्टैक नहीं करना है। कई बार ये सिचुएशन होती है कि आपने सुबह दिन में आपने पावर लाइन के नीचे या उसके आसपास में कहीं पे आपने मटेरियल स्टैक कर दिया, रात में कोई दूसरा ऑपरेटर आया, उसने नया ऑपरेटर है, उसने जैसे ही हुक लगाया, उसको ऊपर उठाया, ऊपर उठाते ही आपका लाइन जो है एनर्जाइज हो गया और बड़ा एक्सीडेंट हो गया। तो जब भी कभी ऐसा एनर्जाइज वाला कुछ केस होता है तो बड़ी दुर्घटना होती है। तो हमने कोशिश ये करनी है कि आपका जो क्रेन है वो कभी भी उसके कॉन्टेक्ट में ना आए, तो उससे उचित दूरी बना के रखनी है। और जहाँ पे क्या बिल्कुल ही विसिनिटी में ऐसी जोन में काम कर रहे हो जो कि इलेक्ट्रिकल के खतरे जहाँ पे हैं ही हैं, वहाँ पे आप क्रेन को अपना अर्थिंग दे दीजिए, अच्छी सी अर्थिंग हो, ताकि आपके जो क्रेन है वो शॉक प्रूफ हो जाए, और अगर शॉक लगता भी है तो वो क्रेन के थ्रू पास हो जाए, आपको डायरेक्ट झटका ना मारे। इस तरीके से आप अपनी जान बचा सकते हैं। अगर आपको इस तरीके का आपको, आपको पावर लाइन दिखाई दे रही है कि पावर लाइन है, उसके बीच में से आपको नीचे से एक रास्ता बना है, उसके अंदर से आपको गुजरना है। जैसे आपका साइट है, मेन लाइव रोड के ऊपर आपका आ रहा है, लाइव रोड के ऊपर कई जगह पे आपको लगता है कि हाई टेंशन वायर झूल रही है, तो अगर कोई ऐसी जो पावर लाइन है वो ऐसी आपको दिखाई दे रही है उसके आसपास में, जैसे मान लीजिए आपने एक्स फैक्टर आपने लिया कि एक्स दूरी आपने मेंटेन करी, एक्स दूरी से पहले आपको बैरियर लगा देना है। जैसे इस तरीके से आपने स्टैंड बनाया है, आप रोड के ऊपर जब देखते हो कि भाई कहीं भी पावर लाइन के पास में या फिर किसी ऐसे पुल के पास में अगर आप अपनी गाड़ी लेके जा रहे हो तो वहाँ पे लिखा होता है 4 मीटर की हाइट, 3 मीटर की हाइट, 2 मीटर की, डिपेंड करता है आपका व्हीकल का साइज कितना है, उसके हिसाब से वो एक, एक लिमिट सेट कर देते हैं। इसी तरीके से आप एक लिमिट सेट कर सकते हैं। जब भी कोई गाड़ी आएगी, कोई क्रेन आएगी, कोई हैवी इक्विपमेंट आएगा जिसकी हाइट बहुत ज्यादा है, तो वो देख लेगा सामने कि हाँ वहाँ 5 मीटर की हाइट है तो इतनी दूरी बना के रखनी है, तो उससे सेफ डिस्टेंस पे आप एक केज बना सकते हैं, एक बैरियर बना सकते हैं, एक एक तरीके का ग्राइडर पोल ऑपरेट कर सकते हो वहाँ पे, जो कि उस जो आपका एक्स जो आपका स्पेस है उससे उचित दूरी पे और आपका जो बूम है लोअर कंडीशन में आप उसके साथ में जाके उसको सेफली आप जा सकते हो। जब भी कभी ऐसी जगह पे काम कर रहे हो जो कि लाइव इलेक्ट्रिकल जोन के पास में तो वहाँ पे इस तरीके के आप बैरियर यूज कर सकते हो। जैसे क्या शादी ब्याह में आप ऐसे वो लगाते हैं इसको क्या बोलते हैं, उसका नाम मेरे को ध्यान में नहीं आ रहा है, ऐसे झंडे से आपके जो लहराते हैं वो प्लास्टिक के रहते हैं, नॉर्मली आप इसका प्रयोग कर सकते हो। तो आपको क्या रहेगा, जब भी कभी आपका जो सेफ एरिया में आप जा रहे हो तो वहाँ से दूरी आपकी बनी रहेगी। अगर ऐसे भी टच भी होगा तो वहाँ पे टच होने के बाद आपका सिग्नल मैन वहाँ पे खड़ा है, वो देख के आपको बता देगा कि ऑपरेशन आप रोक दीजिए, क्योंकि आपकी जो स्विंग एरिया है वो वहाँ पे जा रहा है, आपका जो लोड है वो आपकी लिमिट से बाहर जा रहा है। तो ऐसे अगर हो रहा है तो उसको आप रोक सकते हो। तो ऐसी जो है आपका जो सिग्नल मैन है वो उस जगह पे मौजूद हो और आपका जो ग्राउंड लेवल है वो अच्छे तरीके से कंपैक्ट हो, जैसे कि हम लोग नॉर्मल एक्टिविटी में करते हैं लिफ्टिंग के दौरान। तो आप इस तरीके का बैरियर बना के, और जैसे नीचे भी आप देखेंगे नीचे ड्रम्स रखे हुए हैं काफी सारे जो कि इंसुलेटर हैं, प्लास्टिक के ड्रम आप यूज कर सकते हो। उसके अंदर आप बेम्बू डाल के या फिर आप, आप कुछ और लकड़ी का कोई मटेरियल डाल के या लंबी लकड़ी डाल के आप उसको यूज कर सकते हैं। अगर ऐसे पूरी तरीके से घिरा हुआ है, चारों तरफ आप किसी प्लांट में काम कर रहे हो जहाँ पे भी कि आपको बहुत ज्यादा पावर लाइन ही है, कोई ऐसे जगह पे आप काम कर रहे हो जहाँ पे टोटल पावर लाइन का ही काम है और किसी पावर प्लांट में आप काम कर रहे हो, तो वहाँ पे आपका जो बैरियर है वो परमानेंट हो सकता है। इस तरीके से आप उसको डेंजर जोन बना सकते हो। और जो भी आपका जो आदमी जो क्रेन को मूव करेगा या कोई ऐसे आ, कोई ऐसे मशीनरी को, कोई ऐसी इक्विपमेंट को मूव करवाएगा वहाँ से, तो उसको पता रहेगा कि आसपास में क्या खतरे हैं, उसको उसी हिसाब से दूरी बना के रखनी है। तो जब भी ऐसी कोई साइट है तो वहाँ पे जितने भी आपकी जो इक्विपमेंट्स हैं वो एक पास की तरीके से वो करेंगे, वहाँ पे एक आदमी दो आदमी मॉनिटरिंग के लिए रहेंगे। अगर कहीं पे भी टच होता है या उसकी विसिनिटी में जाता है तो आपको पहले ही इन्फॉर्म कर देना है कि हाँ आपका जो वायर है वो वहाँ पे जा रहा है, आपका जो पार्ट है वो कहीं ना कहीं ऐसे एक्सपोज हो सकता है, तो उससे बचा सकते हैं आप उसको। अगर आपका जो बूम है या आपका कोई कोई आपका वायर रोप है या आपका स्लिंग है वहाँ पे टच हो रहा है, कभी भी किसी पावर लाइन के पास में अगर जा रहा है, टच हो गया है एक्सीडेंटली, तो भी घबराना नहीं है, घबराना नहीं है। उसका भी सॉल्यूशन है कि उसका क्या सॉल्यूशन है आपको अभी अगली स्लाइड में आपको दिखाते हैं। ये उससे पहले आप देख लीजिए, अगर कोई रेडियो टावर भी आपके आसपास में है और वहाँ पे भी आपकी क्रेन खड़ी है तो वो भी उसके पास में आके एक एंटीने का प्रयोग कर सकती है, एंटीने की तरह से चार्ज हो सकती है, तो उस उस एरिया के दौरान भी आपको थोड़ी दूरी बना के रखनी है। अब इस केस में देखिए ये जो बूम है ये टच हो गया है, और बूम टच हो गया है तो इस केस में क्या करना है, कई बार क्या करता है ऑपरेटर जो है जल्दी से भागने की कोशिश करता है, तो ऑपरेटर को बोलना है भाई पैनिक नहीं मचाना है, कोई बात नहीं है, पहले तो आप कोशिश करो कि आपकी जो क्रेन है आपको उसको घुमा के उल्टी दिशा में लेके जाओ, जिससे कि जो टच हुई है उससे वापस आ जाए, वो अपने सेफ जोन में आ जाए।
अगर ऐसा नहीं कर सकते हो तो आप अंदर ही रहो, कोई दिक्कत नहीं है। जब आपको टच हो गया, अभी तक करंट नहीं लगा है तो आगे भी करंट नहीं लगेगा, आपको सेफ रहना है, आपको घबराना नहीं है कि हाँ मैं भाग के जल्दी से अपनी जान बचाऊं। आपको भागना नहीं है, स्टे रहना है, उसी के अंदर रहना है और काम रहना है। मतलब कोई जल्दबाजी नहीं मचानी, कोई हड़बड़ाहट नहीं मचानी। हड़बड़ाहट में ही एक्सीडेंट होती है, हड़बड़ाहट में ही ज्यादा चोट लग जाती है और बड़े एक्सीडेंट हो जाते हैं। तो क्रेन जो आपका है वो उससे उचित दूरी बना लीजिए, कोशिश कीजिए अगर वो जा रही है, अगर उसके फंक्शन कट ऑफ हो गए हैं, अगर वो किसी भी तरीके का कोई भी ऑपरेशन नहीं कर रहा है तो आपको नीचे नहीं उतरना है। मतलब इस तरीके से आपको उतरना नहीं है जैसे आपको ये पिक्चर में दिखाया गया है, आपको ऐसे नहीं उतरना है। आपको उतरना कैसे, आपको जंप करना है, जैसे रैपिड जो होता है वो ऐसे भागता है, ऐसे ऐसे करके आपको, ऐसे ऐसे करके आपको जंप करने हैं। एक जगह पे अगर आप ऐसे ऐसे करके चलोगे तो एक जगह पे दूसरा फील्ड है, एक जगह पे दूसरा फील्ड है, वो फील्ड के कॉन्टेक्ट में आके आपको जो चार्ज है वहां पे आपका आके आप एनर्जाइज्ड हो सकते हो, आपको करंट लग सकता है। तो आपको जंप करना है, इसको हनी बम्पिंग भी बोलते हैं। आप एक, एक खरगोश की तरह आप उछल कर, कर, करके आप जा सकते हो। तो ये था, अगर आपका पावर लाइन के कॉन्टेक्ट में आप कभी भी आते हो तो आपको घबराना नहीं है, अपने ऑपरेटर को बोल देना है कि घबराना नहीं, कोई बात नहीं। अगर ऐसा हो गया तो पहली बात तो आप क्रेन को मूव करो, दूर लेके आओ और उसके पास में जाने से पहले उसके बैरियर वगैरह बना दो। अगर गलती से टच हो भी गई है तो घबराने की कोई बात नहीं है। अगर आपको करंट नहीं लगा है तो उसको बाद करंट नहीं लगेगा। उतरने का तरीका ऐसे नहीं उतरना है, चल के नॉर्मल मोशन में नहीं आना, जंप करके आपको जाना है एक खरगोश की तरह। तो ये था आपका एक प्रेजेंटेशन। अगर आप किसी पावर लाइन के कॉन्टेक्ट में आते हैं तो आपको इस तरीके से करके आप अपनी जान बचा सकते हैं। तो आज के लिए मेरे, मेरी तरफ से इतना ही। Thank you so much. फिर मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। Thank you.